Hi everyone, welcome to our channel. This is Sheenam Kataria. Indian Express का इंपॉर्टेंट आर्टिकल डिस्कस करेंगे। आज है twenty eighth of November. यहाँ पे देखिए चाइना में प्रोटेस्ट चल रही हैं। ये जो आप पिक्चर देख रही हैं ये है चाइना की कैपिटल बीजिंग की पिक्चर। यहाँ पे देखिए police officer stand guard as people protest COVID nineteen restrictions in Beijing. China में ना कोविड कितने बड़े स्तर पर फैल चुका है और जो चाइना के लोग हैं, चाहे आप चाइना का ईस्टर्न साइड देखिए, चाहे आप चाइना का वेस्टर्न साइड देखिए, इसमें लोगों का ये कहना है कि जो जीरो कोविड पॉलिसी है चाइना की, उससे लोग ना परेशान हो चुके हैं। जीरो कोविड पॉलिसी में जितने भी स्ट्रिक्ट रूल हैं अब वो लोगों को परेशान कर रही हैं। लोग इसके लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं क्योंकि बहुत लंबे टाइम से यहाँ पे लॉकडाउन लग रहा है, लोग कुछ कर नहीं पा रहे हैं। लोग चाहते हैं कि हम फ्रीडम चाहते हैं, हम आज़ादी चाहते हैं। बट यहाँ पे एक चीज़ और हो गई थर्सडे को, जिसमें लोगों में ना और ज़्यादा जो आक्रोश था और ज़्यादा पैदा हो गया। वो क्या चीज़ हुई, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, अगर आप चाइना का मैप देखें तो नॉर्थ वेस्ट में अगर आप देखें तो नॉर्थ वेस्ट में क्या है, शिनजियांग प्रोविंस है। शिनजियांग जो प्रोविंस है ये बड़ी न्यूज़ में रहती है एक कम्युनिटी को लेकर। आप उस कम्युनिटी का नाम मुझे नीचे बताइए। उसकी जो कैपिटल है उरमकी, उस वहाँ पे क्या हुआ, एक बिल्डिंग में आग लग गई, उस आग से दस लोगों की जान चली गई। अब यहाँ पे ये कहना है जो ये प्रोटेस्टर हैं कि ये आग लगने का ना कारण इस चाइना की शी जिनपिंग की जीरो कोविड पॉलिसी है। क्योंकि देखिए जब आग लगी तब उरमकी में क्या चल रहा था, लॉकडाउन चल रहा था, लोग घरों से बाहर नहीं निकल पाए। जब आग बुझाने वाला काम किया गया तब दस लोग मर भी गए। मतलब आग बुझाने के लिए चलो ठीक है, लोग आए, आग उन्होंने बुझाई, बट इतना कड़ा, इतने स्ट्रिक्ट वहां पे रूल्स चल रहे थे, लॉकडाउन था, लोग घरों से बाहर ही नहीं निकले, इस वजह से दस लोगों की जान चली गई। तो यहाँ पे आप देखिए China Covid protest spread, Xi Jinping faces calls to step down. यहाँ पे नारे लगाए जा रहे हैं। ये प्रोटेस्ट में ना यूनिवर्सिटीज कैंपस के बच्चे और ईस्टर्न से वेस्टर्न से सभी लोग इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इनका ये कहना है कि जो शी जिनपिंग है उन्हें हटाया जाए। अब दो हज़ार तेईस से शी जिनपिंग की जो थर्ड फाइव ईयर टर्म है वो फिर से स्टार्ट होने वाली है और लोगों के मन में अब ये भी बैठ गया है कि ये शी जिनपिंग पूरी उम्र ही चाइना पे राज ना करता रही। अब यहाँ पे देखिए protesters, police protester clash in Shanghai demonstrated in Beijing. जो बीजिंग है चाइना की कैपिटल और जो शंघाई है वहां पे शिनजियांग प्रोविंस जो है वहां पे जो प्रोटेस्ट है वो बहुत बड़े स्तर पर फैल रहा है। यहाँ पे देखिए protester angered by strict anti virus measure call for China powerful leader to resign. यहाँ पे जितने भी स्ट्रिक्ट मेजर चल रही हैं कोविड नाइन्टीन को लेकर, लोगों का ना अब गुस्सा बहुत ज़्यादा बढ़ गया उसको लेकर। लोगों का कहना है चाइना के इस पावरफुल लीडर को हटाया जाए। पुलिस क्या कर रही है, इनको दबाने का काम कर रही है प्रोटेस्टर को। जहाँ पे ये कुछ भी लगा रहे हैं, कुछ भी बोर्ड पे लिख रहे हैं, दीवारों पे लिख रहे हैं, वहां से हटाया जा रहा है।
तो यहाँ पे क्या किया, पुलिस ने पेपर स्प्रे यूज़ किया ताकि इन्हें हटाया जा सके, बट लोग हटने का नाम नहीं ले रहे हैं और इनका सिर्फ यही नारा है, Xi Jinping to step down and and end to one party rule. अब यहाँ पे लोगों का कहना है कि ये जो वन पार्टी रूल है ना, इसको ख़त्म कर दिया जाए। अब देखते हैं आगे इसका रिजल्ट क्या निकलेगा। The protest which began Friday and have spread. अब देखिए, अगर चलाना है शी जिनपिंग को, तीसरी बार वो बंद तो गए पाँच साल के लिए, दोबारा 2023 से वो तीसरी उनकी जो है शुरू हो जाएगी, बट लोगों का सपोर्ट होना बहुत ज़रूरी है। अब देखते हैं शी जिनपिंग इसको लेकर क्या करते हैं। The protest which began Friday and have spread to cities including the capital Beijing and dozens of university campus are the most widespread show of opposition to the ruling party in decades. अब ये कितने सालों से यही बना हुआ है, ठीक है, तीसरी टर्म है उनकी। यहाँ पे आप चलते हैं सेकंड नंबर पेज पे, यहाँ पे भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। China Covid protest spread, Xi faces calls to quit. यहाँ पे देखिए जो ये प्रोटेस्ट था ये और ज़्यादा इरप्ट हो गया। क्या हुआ, जो शिनजियांग प्रोविंस थी उसकी कैपिटल, जो उसकी कैपिटल थी उरमकी, वहाँ पे क्या हुआ, नॉर्थ वेस्ट में है ना, अभी मैंने आपको बताया शिनजियांग प्रोविंस की जो कैपिटल है वो उरमकी है। वहाँ पे अपार्टमेंट में आग लग गई। अब आग लगी, वहाँ पे जो आग बुझाने आए, अब सोचिए वहाँ पे लॉकडाउन लगा हुआ था उरमकी में, लोग बाहर नहीं निकले, दस लोग वहाँ पे मारे गए इस वजह से। तो लोगों में आक्रोश और पैदा हो गया कि इस जीरो कोविड पॉलिसी के तहत लॉकडाउन लगने की वजह से ये दस के दस लोग मारे गए। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा लंबे लंबा एक प्रोटेस्ट चल रहा है। इस अगर मैं सैटरडे की बात करूँ ना लेट नाइट, तो यहाँ से तीन सौ लोग इकट्ठा हुए। कुछ ऐसे लोग जो ऑलरेडी बहुत पिछले लंबे टाइम से अपने घरों में बंद हैं, और यहाँ पे नारे ये लगाए जा रहे हैं, we do not want PCR test but want freedom. अब देखते हैं आगे क्या होता है। इसमें क्या है, इसमें अब ये है कि अब शी जिनपिंग के द्वारा क्या स्टेप लिया जाएगा, क्या नहीं लिया जाएगा, ये तो देखना होगा। तो ये है, कल आप कल वाला करेंगे twenty ninth November का, और एक इम्पोर्टेंट आर्टिकल आप डिस्कस किया करेंगे। Thank you for watching this.